गुडन खंडन करके द्वी घाट समीकरण को हल करना अब हम पाट के शुरू में विभिन परिस्थितियों से बने समीकरण 1, 2 तथा 3 को हल करके उनके चरके मान प्राप्त करेंगे समीकरण 1, X की घाट 2, RIN 20 की घाट 2, बराबर 0 को हल करने के लिए इसकी तुलना सर्व समीका A की घाट 2, RIN B की घाट 2, बराबर कोश्टक में A, RIN B, कोश्टक बन फिर दूसरे कोश्टक में A, धन B कुष्टक बंद से करने पर X की घात दो रिण 20 की घात दो बराबर हम लिखेंगे X रिण 20 और X धन 20 चुकि सर्वस्वमी का A की घात दो रिण B की घात दो बराबर A रिण B और A धन B होता है इसका प्रयोग कर हम A के स्थान पर हमने X लिया है और B के स्थान पर 20 लिया है इसलिए X रिण 20 और X धन 20 बराबर 0 या X रिण 20 बराबर 0 या X धन 20 बराबर 0 या पक्षानतार करेंगे हम रिण 20 को तो X बराबर 20 या X बराबर धन 20 का पक्षानतार करेंगे तो रिण 20 चुकि लंबाई और चोड़ाई रिणात्मक नहीं हो सकती इसलिए X का मान रिण 20 नहीं हो सकता इस संधर्म में X को आयतकार बगीचे की चोड़ाई माना गया था अता आयतकार बगीचे की चोड़ाई 20 मीटर तथा लंबाई 2 X बराबर 2 गुणा 20 बराबर 40 मीटर होगी समिकरण 2 X की खाद 2 धन 30 X रिण 1000 बराबर 0 में हमें समकोण त्रिभुजकार क्यारी के शीर्षलम वा अधार भुजा की लंबाई की माप ग्याद करने चुकि समिकरण 2 का बाया भाग एक द्विगाती बहुपद है इसका गुणन खंडन करेंगे हमारे पास हम X की खाद 2 और धन 30 X के स्थान पर हम लिख सकते हैं 50 X रिण 20 X रिण 1000 बराबर 0 में अब कहीं 50 X रिण 20 X को घटाएंगे तो हमें 30 X प्राप्त होता है और धन 50 को रिण 20 से गुणा करेंगे तो हमें रिण 1000 प्राप्त होंगा इसलिए हमने धन 30 X को तोड़कर लिखा है धन 50 X रिण 20 X अब हम पहले दो पदों से उभाइनिश निकालेंगे X तो यहां कोश्टक में X धन 50 और उसी तरह से यहां से रिण 20 को कहीं हम उभाइनिश निकालेंगे तो X धन 50 बराबर 0 में अब दोनों पदों से कहीं हम X धन 50 को उभाइनिश निकालते हैं तो दूसरे कोश्टक में X रिण 20 कोश्टक बराबर 0 या कोश्टक में X धन 50 कोश्टक बराबर 0 या एक्स रिण 20 बराबर 0 या एक्स रिण 20 बराबर 0 या एक्स रिण 20 कोश्टक करेंगे तो धन 20 हो जाएंगा जिसमें हम सिरिफ 20 लिखेंगे तो हमने एक्स का मान फ्राप्त किया रिण 50 या एक्स बराबर 20 अतहा समकोण त्रिभुजाकार क्यारी के शीष लंब की लंबाई 20 मीटर अतहा लंबाई जो होंगी अतहा समकोण त्रिभुजाकार क्यारी के शीष लंब की लंबाई जो होंगी वहाँ 20 मीटर है और उसी तरह से आधार भुजा आधार भुजा की लंबाई बराबर एक्स धन 30 है तो एक्स के स्थान पर हम जब 20 रखेंगे 20 धन 30 बराबर 50 मीटर होनी चाहिए इसी तरह से समीकरण 3 का गुणन खंडन करके संख्याएं प्राप्त की जा सकती है नीचे दिये गए उधारणों में हम द्विघाज समीकरणों का गुणन खंडन कर हल प्राप्त करेंगे प्राप्त करेंगे